हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे चैप्टर नंबर वन को जो हमने शुरू किया है लास्ट क्लास में। हम डिस्कस कर रहे हैं unit number five development experiences of India, और इसमें हम लोगों ने चैप्टर वन शुरू किया हुआ है जिसमें हम INDIAN ECONOMY को डिस्कस कर रहे हैं on the eve of independence. आज़ादी के वक्त INDIAN ECONOMY की क्या स्थिति थी, हम लोग उस टॉपिक को कंटिन्यू कर रहे हैं। और लास्ट क्लास में हम लोगों ने बात किया INDIAN ECONOMY के स्टेट के बारे में on the eve of independence. INDIAN ECONOMY हमारी किस तरह की स्थिति में थी जब वो आज़ाद हुई थी। हम लोगों ने उस टॉपिक को पॉइंट वाइज डिस्कस किया था कि INDIAN ECONOMY हमारी एक कॉलोनियल इकोनॉमी के तौर पर नज़र आ रही थी, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी थी, डिपेंडेंट इकोनॉमी थी, बैकवर्ड इकोनॉमी और depreciated economy, disintegrated and stagnant economy. इस तरह के फीचर्स हमारी INDIAN ECONOMY के फीचर्स में शामिल थे जब इंडिया आज़ाद हुई थी। आज हम लोग बात करने वाले हैं उसके आगे के टॉपिक के बारे में, और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है agriculture sector on the eve of independence. बात करेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में। On the eve of independence agriculture sector की क्या कंडीशंस थी, क्या स्थिति थी, उसको हम समझेंगे। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में सबसे पहले तो शुरुआत करें हम कि INDIAN ECONOMY में अगर हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो agriculture sector is the most important sector for the INDIAN ECONOMY. क्यों कह रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट? क्योंकि जैसा कि हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था कि इंडिया में एक इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ लाइवलीहुड के तौर पर हमारे देश में जो मुख्य स्रोत था वो था एग्रीकल्चर सेक्टर। लोग मोस्टली एग्रीकल्चर सेक्टर पर इंगेज्ड थे, उसी पे डिपेंड करते थे अपनी जीविका को चलाने के लिए। तो अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करते हैं और INDIAN ECONOMY के केस में बात करते हैं, so this is the most important sector for the INDIAN ECONOMY. अब ऐसा है कि INDIAN ECONOMY में एग्रीकल्चर सेक्टर का इम्पोर्टेंस है, ये बात तो हम समझ चुके हैं। अगर हम इंडिया में बात करें कि जब ब्रिटिश रूल था तब एग्रीकल्चर सेक्टर के क्या कंडीशंस थे, तो ड्यूरिंग ब्रिटिश रूल जो INDIAN ECONOMY है वो भी फंडामेंटली, फंडामेंटली एग्रेरियन देखने को मिली। मतलब during British rule INDIAN ECONOMY आपके स्टिल एग्रेरियन सेक्टर पर ही इंगेज्ड मिली। कहने का मतलब है कि ब्रिटिश रूल में इतने तरह के रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए, but apart from those rules and regulations INDIAN ECONOMY में किसी भी तरह का कोई चेंज देखने को नहीं मिला। और जैसा कि before the advent of British rule India में मुख्य स्रोत जो थी जीविका चलाने की, जैसे वो एग्रीकल्चर सेक्टर थी, ब्रिटिश रूल के दौरान भी हमारी INDIAN ECONOMY एग्रीकल्चर सेक्टर पर ही कम्प्लीटली फंडामेंटली बेस्ड थी। कृषक क्षेत्र पर ही हमारी इकोनॉमी कम्प्लीटली डिपेंडेंट रही during the British colonial rule. अगर हम बात करें कि हमारे देश में कितने लोग थे जो एग्रीकल्चर सेक्टर पे इंगेज्ड थे, तो एग्रीकल्चर फंडामेंटल सेक्टर हो गया, which means कि मोर देन 50% जो है वो हमारे देश का पॉपुलेशन उस पर डिपेंडेंट था। और इंडिया में <clears throat> पॉपुलेशन की बात करें तो लगभग 85% पीपल जो थे देश के वो विलेजेस में रह रहे थे, गाँव में रह रहे थे और वो एग्रीकल्चर सेक्टर पर ही डिपेंड करते थे अपनी जीविका को चलाने के लिए। एंड दिस डेटा रिवील्स कि INDIAN ECONOMY was fundamentally agrarian during the British colonial rule, जैसा कि हमने ऊपर वाले पॉइंट्स में देखा। तो 85% लोग हमारे देश के गाँव में रह रहे थे, एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंड कर रहे थे। बावजूद इसके देखें 85% लोग कहने का मतलब है कि पॉपुलेशन का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा जो कि कृषक क्षेत्र पर आधारित था। बावजूद इस डेटा के डिस्पाइट this, बावजूद इसके इंडिया में जो एग्रीकल्चर सेक्टर था, चूँकि इतने सारे लोग अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में इंगेज थे, मतलब agriculture sector should be developed, should be advanced, बावजूद इन सब के INDIAN ECONOMY का जो एग्रीकल्चर सेक्टर था वो हमारा अंडर डेवलप्ड देखने को मिला, अंडर डेवलप्ड देखने को मिला। इतना ही नहीं, स्टैग्नेंट देखने को मिला, किसी तरह का कोई ग्रोथ नहीं हो रहा था और डेटोरिएट करता हुआ भी नज़र आया। कहने का मतलब है कि धीरे-धीरे जो इकोनॉमिक कंडीशंस थे एग्रीकल्चर सेक्टर के, वो हमारे कम होते चले गए, डेटोरिएट करते चले गए, क्योंकि डेटोरिएट मतलब कम होना, स्टैग्नेंट मतलब कोई प्रोग्रेस नहीं होना है, अंडर डेवलप्ड मतलब किसी तरह का कोई ग्रोथ नहीं देखने को मिला। तो ये सारे फीचर्स थे हमारे इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर के, बावजूद इसके कि देश में जो जनसंख्या है उसका लगभग 85% जो पॉपुलेशन है वो डिपेंड कर रहा था एग्रीकल्चर सेक्टर पे और रह रहा था गाँवों में। ऐसा होने के पीछे का क्या कारण था? एग्रीकल्चर सेक्टर में इतना अंडर डेवलपमेंट क्यों था या स्टैग्नेंट की स्थिति क्यों थी? चलो ये दो बातें तो समझ में आएँगी कि प्रोग्रेस नहीं हो रहा था ड्यू टू नो पॉलिसीज़, कोई भी तरह की पॉलिसी नहीं बनाई गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, इसलिए ये अंडर डेवलप था, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा था एग्रीकल्चर सेक्टर में, इस वजह से ये अंडर डेवलप था। लेकिन अगर हम बात करें डेटोरिएट क्यों कर रहा था, क्वालिटी कम क्यों होती जा रही थी, तो इसके पीछे के अदर रीजंस हैं कि ब्रिटिशर्स ने इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर को कमर्शलाइज कर दिया था और कमर्शियल पर्पस से एग्रीकल्चर सेक्टर का यूज़ किया जा रहा था। कमर्शियलाइज कर दिया था का मतलब है कि एग्रीकल्चर सेक्टर से ब्रिटिशर्स जो हैं वो पैसे कमाना चाहते थे और उन्होंने इसलिए पैसे कमाने के लिए एग्रीकल्चर सेक्टर को यूज़ किया एज अ मीडियम। और इस दौरान उन्होंने क्या किया कि <clears throat> ब्रिटेन में, यूरोप में 1907 में काफ़ी डिमांड में था आपका ब्लू प्रोडक्ट्स जो हैं, ब्लू क्लोथ्स जो हैं, ब्लू कलर के क्लोथ्स वो, और उसके लिए नील की खेती ज़रूरी थी क्योंकि ब्लू कलर कपड़ों को रंगने के लिए इंडिगो की ज़रूरत पड़ती है और ये इंडिगो का प्रोडक्शन जो है वो ब्रिटेन को करना था फॉर their monetary gain और इसीलिए उन्होंने क्या किया कि इस इंडिगो के प्रोडक्शन को INDIAN ECONOMY में करने का फैसला लिया और इंडिया में, इंडिया के जो एग्रीकल्चरल लैंड्स थे, जो फर्टिलाइज्ड लैंड्स थे, उन्होंने उन ज़मीनों पर एग्रीकल्चर वर्क के दौरान उन्होंने एग्रीकल्चरल लैंड्स पर इंडिगो की खेती करनी शुरू करी, करानी शुरू करी। हमारे खुद के फार्मर्स को एक्सप्लॉइट करते हुए उन्हीं की ज़मीनों पर ज़बरदस्ती उन्होंने इंडिगो की खेती कराई। और इंडिगो जो है it is a product जिसके प्रोडक्शन से जो लैंड की फर्टिलिटी होती है ये ख़त्म हो जाती है। तो धीरे धीरे इंडियन एग्रीकल्चरल लैंड्स जो हैं वो इनफर्टाइल होते चले गए, जिसकी वजह से हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो डेटोरिएट कर गया, मतलब उसकी क्वालिटी धीरे धीरे ख़त्म हो गई, घट गई। तो सिर्फ इंडिगो ही नहीं है एकमात्र कारण कि इंडिगो के कारण ऐसा हुआ, और भी प्रोडक्ट्स थे जैसे कि अफीम था आपका, ये भी एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका प्रोडक्शन जहाँ पे किया जाता है उस ज़मीन की फर्टिलिटी ख़त्म हो जाती है। और इंडिया में इस तरह के प्रोडक्ट को कमर्शियल पर्पस से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस कराया गया ज़बरदस्ती अंग्रेज़ों के द्वारा, किसानों से, भारतीय किसानों से, भारतीय ज़मीनों पर, जिसकी वजह से हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उस पर बहुत ही बुरा असर पड़ा। अंडर डेवलप तो ये था ही, स्टैगनेंट तो ये था ही, क्योंकि कोई ग्रोथ नहीं हो रहा था, कोई प्रोग्रेस नहीं हो रहा था। बावजूद उसके जो कुछ भी था हमारे पास, जैसे कि हमारे पास फर्टाइल लैंड्स थे, उन पर भी काफ़ी बुरा असर पड़ा अंग्रेज़ों के बनाए गए रूल्स एंड रेगुलेशंस के कारण। तो इस वजह से ये स्थिति थी हमारे इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर की on the eve of independence की ऐसा था एग्रीकल्चर सेक्टर। अब अगर हम बात करें कि ये तो हो गए भाई एक ओवरऑल बात हो गई अबाउट द एग्रीकल्चर सेक्टर। अब अगर हम जानना चाहें कि फीचर्स क्या थे, विशेषताओं की बात करें कि कैसी विशेषता थी जब इंडिया आज़ाद हो गई तो उस वक्त हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर किस तरह के फीचर्स शेयर कर रहा था, तो उन फीचर्स को हम समझेंगे अब पॉइंट वाइज। ये एग्रीकल्चर सेक्टर की स्थिति है और अब हम इसके फीचर्स डिस्कस कर लेते हैं। फीचर्स को हम पॉइंट में देखेंगे, जिस तरह से हमने INDIAN ECONOMY के फीचर्स डिस्कस किए हैं <clears throat> ठीक उसी तरह से एग्रीकल्चर सेक्टर के फीचर्स हम डिस्कस करेंगे।
और हम बात कर रहे हैं features of INDIAN ECONOMY, features of agriculture sector of INDIAN ECONOMY on the eve of independence. आज़ादी के वक्त हमारी भारतीय, अ, कृषि क्षेत्र की क्या स्थिति थी, हम उसको देख रहे हैं और इसे हम पॉइंट वाइज देखेंगे। सबसे पहला जो पॉइंट है फीचर में वो यही है कि इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्टिविटी में कमी देखने को मिली। लो प्रोडक्टिविटी थी एग्रीकल्चर सेक्टर की। जब इंडिया आज़ाद हो गया था तो जो उत्पादकता थी कृषि क्षेत्र की वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में कम थी। इतनी कम थी कि वो हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को बैकवर्ड बनाने में हेल्प कर रही थी। इतनी कम थी, इतना भी प्रोडक्शन नहीं था, प्रोडक्टिविटी इतनी भी नहीं थी कि एग्रीकल्चर सेक्टर से, अ, देश में जो लोगों की ज़रूरतें हैं उसको भी पूरा किया जा सके। और ये इतनी भारी मात्रा में प्रोडक्टिविटी में कमी इसलिए थी क्योंकि देश में टेक्नोलॉजी की भारी मात्रा में कमी थी, कोई भी नया टेक्निक नहीं था एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन के क्षेत्र में, किसी तरह का कोई, अ, इरिगेशनल फैसिलिटीज़ की, अ, व्यवस्था नहीं थी देश में, नेग्लिजिबल यूज़ होता था हमारे देश में फर्टिलाइज़र्स का, मतलब किसी भी तरह का कोई प्रोग्रेस का काम नहीं था। लो प्रोडक्टिविटी के पीछे का कारण क्या है? तो लो प्रोडक्टिविटी के पीछे का कारण था लैक ऑफ टेक्नोलॉजी, तकनीक की भारी मात्रा में कमी थी, किसी तरह का कोई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट नहीं था इकोनॉमी में। साथ ही साथ सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं थी ऐसी बात नहीं है, किसी तरह की कोई इरिगेशनल फैसिलिटीज़ की सुविधा नहीं थी। कहने का मतलब है सिंचाई की सुविधा की कमी थी, सिंचाई की सुविधा नहीं थी। उस समय जो हमारे पुअर फार्मर्स थे वो, अ, मानसून पे डिपेंड करते थे for their agricultural activities. Most of लोग जो हैं फर्टिलाइज़र्स का इस्तेमाल नहीं करते थे, फर्टिलाइज़र्स जितने भी हो गए आपके उनका इस्तेमाल नहीं होता था, नो यूज़ ऑफ फर्टिलाइज़र्स। तो इस तरह से, अ, नाम मात्र की चीज़ों के साथ बिना किसी एडवांसमेंट के साथ हमारी इकोनॉमी में खेती का काम किया जाता था। और ये सारे कारण हैं कि हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसकी प्रोडक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा कम हो गई थी ड्यूरिंग the independence. कह सकते हो कि जब आज़ादी मिली तब उस समय देखा गया कि हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो बड़ा बैकवर्ड है, पिछड़ा हुआ है। <clears throat> इसके पीछे का कारण ये था कि अंग्रेज़ों ने किसी भी तरह का कोई सिंसियर अटेम्प्ट नहीं दिखाया था, किसी भी तरह की कोई पॉलिसीज़ नहीं बनाई गई थी for the development of agriculture sector, कोई रिफॉर्म नहीं किया गया, किसी भी तरह का कोई सुधार नहीं किया गया। जो स्थिति जैसी थी वो वैसी की वैसी रह गई, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा बैकवर्ड हो गया, फार्मर्स हमारे पुअर हो गए, स्मॉल फार्मर्स के पास इतने पैसे नहीं हुआ करते थे कि वो एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर सके। और कारणों की बात करें तो इन्वेस्टमेंट नहीं था, ये सारी चीज़ें जो है ये पैसों से ही आती है, तो इन्वेस्टमेंट नहीं था क्योंकि देश में जितने भी पुअर फार्मर्स थे वो अब पुअर बोल रहे हैं इसका मतलब ये है कि वो गरीब थे, उनके पास फैसिलिटीज़ नहीं थे, पैसे नहीं थे, और पैसे नहीं होने के कारण किसी भी तरह का कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाता था, जिससे कोई रिलेटेबल यूज़ नहीं होता था फर्टिलाइज़र्स का, किसी भी तरह की कोई सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी, टेक्निक जो है वो काफ़ी पुराना यूज़ किया जाता था क्योंकि किसी भी तरह की पॉलिसीज़ नहीं बनाई गई थी, कोई भी रिफॉर्म नहीं किया गया था। एग्रीकल्चर सेक्टर को एज it is छोड़ दिया गया। बस अंग्रेज़ों ने हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर से जितना फ़ायदा उठाना था, जितना भी यूज़ करना था एग्रीकल्चर सेक्टर को कमर्शियली, उन्होंने यूज़ किया और वो सब करने के बाद उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर को एज it is छोड़ दिया, जिसके कारण एग्रीकल्चर सेक्टर में लो प्रोडक्टिविटी देखने को मिली। तो ये पहली विशेषता थी एग्रीकल्चर सेक्टर की during the British colonial rule, and आज़ादी के बाद भी फीचर कंटिन्यू कर गया, that was low productivity. ना ही प्रोडक्शन था और ना ही प्रोडक्टिविटी थी। अगले पॉइंट में हम फीचर की बात करें तो अगला पॉइंट है ह्यूज लॉस, या कहो loss, loss due to huge cost involved. Agriculture sector की एक और विशेषता थी that is कि लॉस बड़ा होता था उस समय एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में, और ये लॉस होने के पीछे का कारण था कि उस समय कॉस्ट, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में जो भी खर्च लगता है वो कुछ ज़्यादा हुआ करता था, क्योंकि जितने भी ओनर्स थे आपके ज़मीनों के, वो क्या करते थे कि, अ, उन्होंने उनसे ज़मींदारों ने ज़बरदस्ती उनकी ज़मीनों को हड़प लिया था और उनसे वो खेती का काम करवाते थे। खेती का काम करने पर किसानों को क्या करना पड़ता था कि एक बड़े अमाउंट में पैसा जो है या एक बड़े अमाउंट में जो फूड प्रोडक्ट्स हैं वो उनको पे करना पड़ता था बड़े किसानों को। जो गरीब किसान हुआ करते थे उनको ज़मींदारों को कह सकते हो या बड़े किसानों को कह सकते हैं आप कि ज़मीनों का रेंट के तौर पर पैसे देने पड़ते थे। पैसे नहीं थे तो जो भी आप फसल उत्पादित करते उसका एक बड़ा हिस्सा आपको पे करना पड़ता था। तो due to this agriculture sector का जो प्रोडक्शन था वो काफ़ी महँगा हो जाता था, क्योंकि खेत में आपको पहले खेतों का एक चार्ज पे करना पड़ता था एंड आफ्टर that आप उस पर काम कर सकते थे और चार्जेस वगैरह मिलाते हुए जो प्रोडक्शन का काम था वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हो जाता था। तो प्रोडक्शन प्रोसेस जो था वो खर्चीला हो जाने के कारण, वो कॉस्टली हो जाने के कारण बड़े सारे पुअर फार्मर्स जो थे वो खेती का काम नहीं कर पाते थे और वो इस कॉस्ट को बियर नहीं कर पाते थे, क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो पैसे चुकाने के बाद फिर खेती का काम कर सके, क्योंकि जो आपका क्रॉपिंग का प्रोसेस है या जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी का प्रोसेस है अपने आप में कॉम्प्लेक्स है और अपने आप में कॉस्टली है, उसमें भी आपको काफ़ी हद तक खर्च पे करना पड़ता है और इतने पैसे हमारे किसानों के पास हुआ नहीं करते थे, जिसकी वजह से भी उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। वो सर्वाइव भी नहीं कर पाते थे, उनके पास इतने पैसे नहीं हो पाते थे कि वो अपने सर्वाइवल को भी कंटिन्यू कर सके इन द एग्रीकल्चर सेक्टर. और ये भी एक कारण था कि एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा बैकवर्ड रह गया, क्योंकि इतना कॉस्ट वो बेयर ही नहीं कर पा रहे थे for the in the process of agricultural production. तो ये एक रीज़न था कि हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो बैकवर्ड रह गया, क्योंकि खर्च बहुत ज़्यादा पड़ता था। खर्च के पीछे का कारण था कि वहाँ पे उनको रेंटल चार्जेस देने पड़ते थे, जो भी उनको लैंड के ओनर होते थे उनको उनको पे करना पड़ता था और वो रेंट जो है, वो पेमेंट जो है वो हमारे किसानों के पास होता नहीं था। अगले पॉइंट की बात करेंगे तो हमारे देश में सिर्फ यही समस्या नहीं थी कि प्रोडक्टिविटी कम थी और खर्च बहुत था, बल्कि ये भी समस्या थी कि lack of means of irrigation, सिंचाई की सुविधा की बात करें तो उसमें भारी मात्रा में कमी थी, सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी हमारे देश में। एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ को करने के दौरान किसानों के पास किसी भी प्रकार की उचित सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं हुआ करती थी। जो किसान थे वो हमारे डिपेंड करते थे for their agricultural activity, monsoon पे डिपेंड करते थे वो।
जिसको हम रेनफॉल कहेंगे, बारिश पे उनकी निर्भरता थी। और जो मॉनसून था वो अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि कब बारिश होगी और कब नहीं होगी। तो अनएक्सपेक्टेड होने के कारण मॉनसून पे जो डिपेंडेंसी थी पुअर फार्मर्स की, जो डिपेंडेंसी थी पुअर फार्मर्स की फॉर their agricultural activity, जिसकी वजह से भी एग्रीकल्चर सेक्टर जो है हमारा वो अंडर डेवलप्ड रह गया, क्योंकि खेती के काम में मुख्य भूमिका निभाता है सिंचाई की सुविधा, और देश में सिंचाई की सुविधाओं में भारी मात्रा में कमी के कारण हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो स्टैगनेंट रहा, अंडर डेवलप्ड रहा और डेटोरिएट करता हुआ दिखा, क्योंकि एग्रीकल्चरल आउटपुट बिना वाटर फैसिलिटीज़ के पॉसिबल नहीं है और वो वाटर फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी। किसान खेती का काम करते थे और उसके लिए उनको मानसून पे डिपेंड रहना पड़ता था। मानसून भी अनिश्चित हुआ करता था, निश्चित नहीं होता था कि इतने महीने बारिश होगी ही और एक निश्चित मात्रा में बारिश होगी, ये भी नहीं तय था, जिसकी वजह से किसानों को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खर्च होना हो जाता था उनका, उनको लॉस हो जाता था, क्योंकि किसान काफ़ी मेहनत करके पैसे इन्वेस्ट करते हुए खेती का काम करते थे और मानसून के बिगड़ने से उनका खेती का जो काम था वो भी बिगड़ जाता था, और ये सब हमारे देश के पुअर फार्मर्स के लिए काफ़ी नुकसानदेह हुआ करता था, जिसके कारण एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो कम्प्लीटली एडवर्सली अफेक्ट हुआ। और भी फीचर्स में पॉइंट हैं जैसे कि sub division of land holdings. देश के कृषि क्षेत्र में सिर्फ यही समस्या नहीं थी कि एग्रीकल्चर जो प्रोडक्शन है वो कम हो रहा था या खर्च ज़्यादा था या सिंचाई की सुविधाएँ नहीं थी, बल्कि ये भी समस्या थी कि हमारे देश में क्या हुआ कि जब अंग्रेज़ों ने बंटवारा किया इकोनॉमी का, तो उस डिवीज़न से, इकोनॉमिक डिवीज़न से चूँकि पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था बढ़ गई, तो इस प्रोसेस में इकोनॉमी को मेन दो हिस्सों में बांटा गया, एक तो इंडिया और दूसरा पाकिस्तान। तो इस प्रोसेस में most of फर्टाइल लैंड्स, उपजाऊ ज़मीनें जो थी वो पाकिस्तान के हिस्से में चली गई। मोस्ट ऑफ फर्टाइल लैंड्स जो थे हमारे देश के वो पाकिस्तान, इंडिया से हटकर पाकिस्तान के डिवीज़न में चले गए, जिसके कारण भी हमारे देश में एग्रीकल्चरल सेक्टर में अगर हम बात करें फर्टाइल लैंड्स की, एग्रीकल्चर सेक्टर में उपजाऊ ज़मीनों की अगर हम बात करें तो उसमें हमें भारी मात्रा में कमी देखने को मिली, लैक ऑफ फर्टाइल लैंड्स देखने को मिला, क्योंकि डिवीजन्स जो हो गया लैंड होल्डिंग्स का, ज़मीनों का जब बंटवारा कर दिया गया तो कई तरह की जो उपजाऊ ज़मीनें थी, जो कई तरह के फूड क्रॉप्स के प्रोडक्शन में काफ़ी हद तक ज़रूरी होते हैं, कल्टीवेशन के प्रोसेस में काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, उसका एक ह्यूज पोर्शन, उसका एक हाईली फर्टाइल पोर्शन पाकिस्तान के पार्टीशन में चला गया। और इससे भी हमारे INDIAN ECONOMY में, अ, जो उपजाऊ ज़मीनें थी वो कम बची। साथ ही साथ बंटवारे के कारण जितनी भी ज़मीनें थी एग्रीकल्चर सेक्टर में, जो भी फर्टाइल लैंड्स की कमी तो थी, साथ ही साथ जो ज़मीनें थी वो और डिवीजन्स हो गए, उनके कह सकते हैं कि सब डिवीजन्स हो गए, <coughs> अलग-अलग हिस्सों में वो बट गए। और टुकड़ों में ज़मीनों के बट जाने के कारण, टुकड़ों में बट गए मतलब ये नहीं कि ज़मीनें अलग-अलग हो गई, ज़मीनें वही थी बट उपजाऊ ज़मीनों के टुकड़े हो गए, कुछ यहाँ हो गए कुछ वहाँ हो गए। इसकी वजह से भी एग्रीकल्चर सेक्टर पर एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा। उसकी मैनेजमेंट से लेकर के एग्रीकल्चर सेक्टर में जो डिफरेंट डिफरेंट प्लॉट हुआ करते थे उसको मैनेज करने से रिलेटेड डिफ़िकल्टीज बढ़ गई। Not only the difficulties were increased but the cost was also increased, खर्चा भी बढ़ गया। और इन सब के कारण एग्रीकल्चर सेक्टर पर हमारा बुरा असर पड़ा। कह सकते हैं कि अल्टीमेटली एडवर्स इम्पैक्ट हमारे कृषि क्षेत्र पर ही पड़ा। और ये हमारा चौथा पॉइंट हुआ जो कि हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर के फीचर्स को इलेबरेट कर रहा है। इसी तरह से एग्रीकल्चर सेक्टर के फीचर्स में हम इतने पॉइंट्स को ऐड करेंगे कि इन पॉइंट्स के कारण ये फीचर्स थी, ये विशेषताएँ थी हमारे कृषि क्षेत्र की ड्यूरिंग द इंडिपेंडेंस, या कह सकते हो जब इंडिया आज़ाद हुआ तो स्थिति कुछ इस प्रकार की थी। और अब हम बात करेंगे कि स्थिति जो ऐसी हो गई हमारे देश के एग्रीकल्चर सेक्टर की, उसके कारण क्या रहे। ठीक है, प्रॉब्लम्स थे काफ़ी ज़्यादा, प्रोडक्टिविटी कम था, सिंचाई की सुविधाएँ नहीं थी, काफ़ी खर्च हो रहा था। तो उसके पीछे का और अगर हम कारण ढूंढें तो कारण तो एकमात्र है जो हम जानते हैं, बट और अगर हम कॉजेज़ को डिटेल में समझना चाहें तो उसको हम समझ सकते हैं अगेन।
कि कारण क्या रहा एग्रीकल्चर सेक्टर का हमारा बैकवर्ड होने का, क्योंकि ये सारे फीचर्स एक बैकवर्ड एग्रीकल्चर सेक्टर के फीचर्स को इंडिकेट करते हैं। तो हमारे देश में अगर हम कहते हैं कि हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर स्टैग्नेंट था, उसमें कमी थी, स्टैग्नेशन था एंड बैकवर्डनेस था, तो ये बैकवर्ड होने के पीछे का कारण क्या रहा? Causes of stagnation and backwardness of Indian agriculture sector. अंग्रेज़ों ने नियम कानून बनाए वो तो ठीक है, उससे तो बुरा असर पड़ा ही, और उसी से रिलेटेड अगर हम बात करें कि और क्या-क्या कारण रहे और क्या-क्या पॉइंट्स रहा, तो उसको देखेंगे। सबसे पहला पॉइंट जो था कॉजेज में, वो था हमारे देश में लैंड रेवेन्यू सिस्टम का होना। लैंड रेवेन्यू सिस्टम का मतलब हो गया कि इकोनॉमी में, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल था, उन्होंने ज़मींदारों को काफ़ी सपोर्ट किया था और उन्होंने काफ़ी हद तक लैंड सेटलमेंट की जो प्रक्रिया है वो इंट्रोड्यूस कर दी थी, जिसके कारण क्या हुआ था कि ज़मींदारी सिस्टम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इकोनॉमी में बढ़ गया था। लैंड रेवेन्यू सिस्टम में ऐसा है कि ब्रिटिशर्स ने हमारी इकोनॉमी में कई तरह के रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो कर दिए थे और ज़मीनों को उन्होंने सेटल करवा दिया था, बांट दिया था। और, अ, जो ज़मींदारी प्रथा है वो हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ गई थी। तो ये ज़मींदारी सिस्टम के तहत हमारी इकोनॉमी में गरीब किसानों को अपने फसल का, अपने उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा टैक्स के रूप में पे करना पड़ता था टू the ज़मींदार और साहूकार जितने भी थे, जिसको लगान कहते थे। और इसमें एक बड़ा हिस्सा किसानों को अपनी फसलों का ज़मींदारों को देना पड़ता था एज अ टैक्स, जिसकी वजह से किसानों को काफ़ी, अ, नुकसान उठाना पड़ता था, आप कह सकते हैं, क्योंकि इतना फसल उत्पादित होता ही नहीं था कि वो एक बड़ा हिस्सा किसानों को, अ, फार्मर्स, बड़े फार्मर्स या ज़मींदारों को देने के बाद भी अपने आप को और एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप कर सकें, जिसके कारण हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो अंडर डेवलप्ड रहा, बैकवर्ड रहा, क्योंकि जो भी फसल उत्पादित होता था उसका एक बड़ा हिस्सा रेवेन्यू के तौर पर, टैक्स के तौर पर दे देना पड़ता था, वो भी ज़बरदस्ती, जिस पे किसी भी तरह की कोई छूट या कोई रियायत नहीं दी जाती थी। तो ये सब कारण थे कि हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर बैकवर्ड था। नेक्स्ट पॉइंट है commercialisation of agriculture. देश में जो एग्रीकल्चर सेक्टर था उसको कमर्शियली यूज़ किया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। वैसे फसलों के उत्पादन पर ज़्यादा ध्यान दिया गया जिन फसलों के, जिन फसलों को बेचकर पैसे ज़्यादा प्राप्त होते थे, ना कि वैसे फसलों के उत्पादन पर ध्यान दिया गया जिनसे लोगों की ज़रूरतें पहले पूरी होती। और क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर को भी कमर्शलाइज कर दिया गया, उसे भी पैसे कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ किया गया, जिसकी वजह से फूड क्रॉप्स के जगह पर कमर्शियल क्रॉप्स का प्रोडक्शन ज़्यादा प्रमोट किया गया और कैश क्रॉप्स के तौर पर कई तरह के क्रॉप्स प्रोड्यूस किए गए, जिससे एग्रीकल्चर सेक्टर को तो नुकसान हुआ ही हुआ, साथ में किसानों को भी काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा क्योंकि उनके पास कमी हो गई भारी मात्रा में फूड क्रॉप्स की। ठीक है, तो कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर में ध्यान दिया गया आपके कैश क्रॉप्स पर। कैश क्रॉप्स का मतलब हो गया वैसे क्रॉप्स जिनकी प्रोडक्शन से पैसे आपको मिलेंगे, मतलब मॉनेटरी गेन आपको ज़्यादा होगा, ना कि आपके फूड क्रॉप्स को। फूड क्रॉप्स का प्रोडक्शन नहीं करते हुए कैश क्रॉप्स का प्रोडक्शन प्रमोट किया गया। तो ये भी एक पॉइंट रहा कि एग्रीकल्चर सेक्टर का डेटोरिएशन हुआ, एग्रीकल्चर सेक्टर बैकवर्ड हो गया, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर को फ़ायदे के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ किया गया, ना कि एक ऐसे सेक्टर के तौर पर जिससे हम अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं, जो कि पहले के टाइम पर लोग किया करते थे बिफोर द ब्रिटिश रूल। तो ब्रिटिश रूल ने के अंदर काफ़ी लंबे समय तक ब्रिटिशर्स ने इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर को कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ कर लिया, और कमर्शियली जब एग्रीकल्चर सेक्टर यूज़ हो गया तो उससे भी एग्रीकल्चर सेक्टर पर कई तरह के एडवर्स इम्पैक्ट पड़े और उसके कारण ओवरऑल एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा बैकवर्ड हो गया और उसमें स्टैग्नेशन रहा, मतलब किसी भी तरह का कोई ग्रोथ नहीं हुआ। सिर्फ और सिर्फ जो चीज़ें मौजूद थी, ज़मीन जो मौजूद थे, एग्रीकल्चरल लैंड्स जो मौजूद थे, उनकी क्वालिटी डे बाय डे घट गई और एग्रीकल्चर सेक्टर बैकवर्ड रह गया। ये तो हो गया आपका एक और पॉइंट कॉजेज में। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो एग्रीकल्चर सेक्टर पे सिर्फ असर रेवेन्यू सिस्टम या कमर्शियलाइजेशन का नहीं हुआ, बल्कि इम्पैक्ट पड़ा पार्टीशन का भी, देश में जो बंटवारा हो गया उसके कारण भी एग्रीकल्चर सेक्टर पर बुरा असर पड़ा। पार्टीशन के कारण, जैसा कि हमने अभी अभी देखा था कि कई तरह की फर्टाइल ज़मीनें जो थी वो दूसरे हिस्से में चली गई, पाकिस्तान के हिस्से में चली गई, और इन सब के कारण इंडिया का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो एडवर्सली अफेक्टेड हुआ। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे कहूँ तो जैसे जूट का जो प्रोडक्शन था वो आ, इंडिया में काफ़ी अफेक्ट हुआ, बुरे तरीके से नेगेटिवली अफेक्ट हुआ। Jute is an important raw material, एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि रॉ मटेरियल के तौर पे यूज़ किया जाता है। और जब इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो बंटवारे में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए जो फर्टाइल लैंड्स थे उसका एक बड़ा हिस्सा लार्ज अमाउंट में पाकिस्तान में चला गया, जिसके कारण इंडिया में फूड क्राइसिस हुआ। फूड क्रॉप्स के प्रोडक्शन के लिए हमारे पास उतनी ज़मीनें नहीं बच गईं और जूट का प्रोडक्शन जो था वो हम पहले ज़्यादा किया करते थे जब हमारे पास उतनी ज़मीनें थी। बंटवारे के बाद क्या हुआ कि वो पार्टीशन में पाकिस्तान में जाने के कारण जूट का प्रोडक्शन अब वहाँ पे ज़्यादा बेहतर होता है। और अगर हम बात करें प्रेजेंट टाइम की तो पाकिस्तान जो है वो जूट के प्रोडक्शन में एक मोनोपोली के तौर पे वर्क करता है, क्योंकि बंटवारे में पार्टीशन के कारण जो एग्रीकल्चरल लैंड ज़रूरी होता है for the production of jute वो पाकिस्तान के हिस्से में चला गया। It is not only for the production of jute, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रही हूँ कि जिस तरह से जूट के प्रोडक्शन में जो उपजाऊ ज़मीनें लगती हैं, ज़रूरी होती हैं, वो पाकिस्तान के हिस्से में चले जाने के कारण इंडिया में जूट का प्रोडक्शन एडवर्सली अफेक्टेड हुआ और पाकिस्तान में उसका प्रोडक्शन कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया। उसी तरह से और भी जितने प्रोडक्ट्स हैं हमारे उनका प्रोडक्शन इंडिया में घट गया और जो ज़मीनें चली गई फर्टाइल लैंड्स के तौर पर चली गई पार्टीशन में अदर कंट्रीज़ में, वहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ गया। और भी पॉइंट्स हैं जैसे कि low level of investment, agriculture sector में इन्वेस्टमेंट की भी भारी मात्रा में कमी देखी गई और इसके पीछे का कारण है कि जो हमारे किसान थे आ, उनके पास पुअर फार्मर्स जो थे, they have lacking facilities related to the investment. Poor farmers थे, उनका इनकम जो था वो काफ़ी कम था और इनकम कम होने के कारण जो कैपिटल फॉर्मेशन, पूंजी संचय जो ज़रूरी होता है फॉर द इन्वेस्टमेंट, वो हमारा काफ़ी हद तक कम रहा। और क्योंकि कैपिटल इन्वेस्टमेंट ही नहीं हुआ तो उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट एग्रीकल्चर सेक्टर में हो नहीं पाया। और ये भी एक बड़ी वजह रही कि हमारे देश का जो कृषि क्षेत्र है वो अंडर डेवलप्ड रहा। <clears throat> वहाँ पे किसी भी तरह का कोई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट नहीं हुआ और इस तरह से हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो अंडर डेवलप्ड रह गया। और ये कुछ मेन कारण हैं, कुछ पॉइंट्स में हम लोगों ने कॉजेज़ देखे कि क्यों हमारे देश का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो स्टैग्नेशन की अवस्था में दिखा या बैकवर्ड दिखा। इसके पीछे के ये कुछ कारण हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ये ओवरऑल में एग्रीकल्चर सेक्टर की स्थिति कैसी थी। तो जैसा कि हमने देखा, कंप्लीट फीचर्स में agriculture sector was completely under developed. कारण में कुछ ये कारण है कि रेवेन्यू सिस्टम था लैंड का, कमर्शियलाइजेशन एग्रीकल्चर का हो गया था, इस वजह से इन्वेस्टमेंट की भारी मात्रा में कमी थी, पार्टीशन का बुरा असर पड़ा हमारे इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर पे। सो कम्प्लीटली ओवरऑल कंक्लूड करें तो देश का एग्रीकल्चर सेक्टर आज़ादी के वक्त बहुत ज़्यादा मात्रा में अंडर डेवलप्ड था, कुछ ज़्यादा ही क्वांटिटी में या कुछ ज़्यादा ही सेंस में हम देखें तो वो अंडर डेवलपमेंट की अवस्था में था, अंडर डेवलपमेंट एंड स्टैग्नेशन की अवस्था में था। इसी के साथ हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम इंडस्ट्रियल सेक्टर के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि उसकी क्या स्थिति थी और आ, किस तरह से उसके कंडीशंस को और बिगाड़ा गया ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के द्वारा। और ये सारी बातें जैसे हमने एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में करी है, सेम इंडस्ट्रियल सेक्टर के बारे में करेंगे और वो हम अपने नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.